तो आज चलते हैं Madurai के एक आलिशान पैलस में, Thirumalai Naik Palace, I would say a must visit place in Madurai. इस पैलस को King Thirumalai Naik ने 1635 में बनवाया था, क्योंकि वो चाहते थे कि Royal Family एक unique और masterpiece residence में रहे. और इसलिए उन्होंने एक Italian architect को हायर किया, इस पैलस को बनवाने के लिए. पिछले चार सेंचुरीज में इस पैलस को बहुत बार रिनोवेट किया गया है, लेकिन इसके original Dravidian architecture को आप आज भी देख सकते हो. सबसे खास बात इस पैलस की, ये बड़े-बड़े से पिलर्स. It looks like a movie set. It has been declared a national monument post-independence and it's beautiful. यहाँ आने के लिए आपको entry ticket लेनी पड़ेगी और ध्यान रहे, camera बिल्कुल allowed नहीं है. फोन लेकर आप आ सकते हो, लेकिन photo या विडियो लेना बस courtyard तक allowed है. और अगर आपके पास time हो, please attend the light and sound show in the evening. ये पैलस मिनाक्षी मंदर से बस एक किलोमेटर की distance पे है. बसेसर कैपस इसली अविडियों.